आप सभी के स्वागत है। बात करेंगे Vishal Fabrics के बारे में। यहाँ पर आपको कहूँगा बहुत दिनों से Vishal Fabrics लोअर सर्किट में चल रहा था, अब इसमें अप ट्रेंड की पोजीशन बन रही है। ऐसा क्या यहाँ पर रीज़न है जो यहाँ पर स्टॉक ने मोमेंटम दिखाया है? आपको कहूँगा पूरा मार्केट देख सकते हैं दोस्तों निगेटिव वे में चल रहा था और Vishal Fabrics में ऐसा क्या खास हुआ है इसमें जो यहाँ पर तेज़ी नजर आई है, तो उसके बारे में बात करेंगे। और कुछ इन्वेस्टर पूछ रहे थे कि सर इसमें हम एग्जिट करें क्या? क्या होता है दोस्तों, आपको कहूँगा लोअर सर्किट में आप एक भी शेयर बेच नहीं सकते थे, तो इस वजह से इन्वेस्टर पैनिक थे कि यहाँ पर क्या करें बोलकर। अभी यहाँ पर स्टॉक में बिकवाली हो सकती है, अभी बिकवाली करना है या नहीं करना, आप मैं आपको कुछ डाटा दिखाऊंगा, उसके बाद में आप इजीली डिसीजन ले सकते हैं आपको इसमें क्या करना है बोलकर। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, देखिए Vishal Fabrics में अपर सर्किट तो कंटिन्यू हो गया दोस्तों। यहाँ पर आप सभी को पता है, यहाँ पर Vishal Fabrics जो यहाँ पर टेक्सटाइल बिजनेस करने वाली कंपनी है, इसका जो शेयर का दाम आपको कहूँगा साढ़े तीन सौ रुपये पर चलता था कुछ दिन पहले, और आप यहाँ पर देखेंगे आज फोर्टी टू पर है दोस्तों। ये स्टॉक में आपको कहूँगा कंटिन्यू यहाँ पर लोअर सर्किट जो चल रहा था उसका असर बहुत दिनों से यहाँ पर इन्वेस्टर ने देखा ही है और उनके पैसे आपको कहूँगा बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करे वाले पैसे आज बहुत कम बन चुके हैं। तो यहाँ पर लॉस बहुत ही बढ़िया हुआ है इन्वेस्टर को, तो इस वजह से अभी अभी भी फ़िलहाल इसमें कंटिन्यू रहना है या ये अपर सर्किट और भी बढ़ेगा और बेनिफिट मिलेगा क्या, उसके बारे में बात करेंगे। मैं आपको देखिए बीएसई की वेबसाइट पर ऑफिशियल इनके जो अनाउंसमेंट होते हैं उनके बारे में बताना चाहूँगा, क्या अनाउंसमेंट हुए, क्या खास बातें उसके बारे में बात करेंगे। आपको दोस्तों पर्टिकुलर पता होना चाहिए। देखिए अब यहाँ पर हम आज की डेट तो आप सभी को पता है ट्वेंटी एट जनवरी, तो यहाँ पर आप देखिए कंपनी में इक्कीस तारीख को यहाँ पर अनाउंसमेंट हुई थी, उसके बाद में कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है और आज कोई भी ऐसा ऑफिशियल बढ़िया और अच्छी बात निकल कर नहीं आई है कंपनी तरफ से। तो ऐसा एक भी रीज़न यहाँ पर कंपनी तरफ से कुछ नज़र नहीं आता है। यहाँ पर हम और भी कुछ इंटरेस्टिंग बातें देख लेते हैं कंपनी में जो क्या चल रहा है और कंपनी में क्या यहाँ पर डिलीवरी उठाई जा रही है उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पर आपको कहूँगा Vishal Fabrics में आज देखेंगे तो खरीदारी आपको अच्छी नज़र आएगी। लगभग बात करें छब्बीस हज़ार क्वान्टिटी के ऊपर एक वक्त ऐसे यहाँ पर एक ऐसा इन्वेस्टर होगा दोस्तों जिसने छब्बीस हज़ार क्वान्टिटी एक टाइम में उठाया है। यहाँ पर आप और भी देखेंगे ट्वेंटी एट जनवरी को आज की बात कर रहा हूँ, डिलीवरी देख सकते हैं एटी नाइन परसेंट में डिलीवरी यहाँ पर मार्केट से Vishal Fabrics उठाई है। और आप तक देखेंगे तो आपको नजर आता होगा कि इसने लोअर सर्किट लगातार बनाया और फिफ्टी थ्री हाई के यहाँ पर करीब चलने वाला स्टॉक दोस्तों आज फिफ्टी हाई के लो के करीब आया है। तो लगातार गिरावट दिखाई थी स्टॉक ने और कंटिन्यू गिरावट की है। ये आप बोलेंगे सर ये चीज़ें क्यों दिखा रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको कहूँगा ये चीज़ें देखकर ही आपको डिसीजन ईजी लेने में आ जाएगा कि आपको समझने आ जाता होगा कि ये चीज़ें देखने के बाद कि कंपनी में कुछ ऐसी खास वजह थी कि आज जो यहाँ पर स्टॉक में तेज़ी आई और इसमें यहाँ पर सर्किट लगाया बोलकर। यहाँ पर आपको खुद को देखने को जरूर मिलेगा कि कंपनी तरफ से कोई अनाउंसमेंट हुई क्या, तो यहाँ पर एनएसई की वेबसाइट पर भी कुछ भी नहीं दोस्तों, सभी ये ब्लैंक नजर आते हैं, एक भी अनाउंसमेंट यहाँ पर नहीं है। ये तो बात हो गई अनाउंसमेंट के बारे में। अब यहाँ पर मैं आपको कहूँगा, आप सभी को पता है कि पहले भी जैसे कि 65, 64, 62 के लेवल में जब यहाँ पर शेयर चलता था Vishal Fabrics का, तब भी ऐसा ही स्टॉक में आपको कहूँगा अपर सर्किट का मोमेंटम बना था दोस्तों। और तभी भी मैंने कहा था कि इन्वेस्टर को आप निकलना चाहे तो निकल सकते हैं। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपके शेयर आपके पास क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो आपको लॉस होता होगा, ये आपकी मर्जी, बट मैं आपको कहूँगा आपके लिए निकलने के लिए स्टॉक में से आपको मौका मिला है, क्योंकि जो आपने इन्वेस्ट करे दोस्तों वो पूरे पैसे अभी तक इतने लेवल पर आकर बैठे हैं। और अभी भी ऐसा नहीं हो सकता है कि इसमें कभी भी आपको कहूँगा लोअर सर्किट लगे या अपर सर्किट लगे, बट इसमें से आपको ये पता होना चाहिए कि कंपनी किस वे में चल रही है। कंपनी में इंप्रूवमेंट ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। आपको यहाँ पर कहूँगा इससे रिलेटेड ऐसा कभी भी अपडेट नहीं है कंपनी में कि यहाँ पर कुछ अच्छी न्यूज़ आई है बोलकर, कंपनी तरफ से कुछ बढ़िया अनाउंसमेंट हुई हुई बोलकर, ऐसा कुछ भी यहाँ पर सुनने को और देखने को नहीं मिल रहा है। इसी वजह से मैं आपको कह रहा हूँ कि आप सतर्क रहिए स्टॉक के बारे में। यहाँ पर आपको समझ में आता होगा कि यहाँ पर कंपनी में देखिए एएमसी लिस्ट में आ चुका है, बोले तो आपको कहूँगा एएसएम, सॉरी यहाँ पर आपको कहूँगा एएसएम लिस्ट में आ चुका है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर सेबी के पूरी इस पर नज़र है और इसका असर आपको कहूँगा स्टॉक पर रेड फ्लैग लग चुका है। इसी वजह से स्टॉक में तो आपको कहूँगा गिरावट तो कंटिन्यू होने वाली है। इसका रीज़न एक ही है दोस्तों कि कंपनी में कुछ भी इंप्रूवमेंट नहीं है। इंप्रूवमेंट होती तो स्टॉक भी इंप्रूवमेंट दिखा देता। यहाँ पर देखिए आप खुद देख सकते हैं कि इसमें ऑपरेटर बहुत ही अच्छी तरीके से एक्टिव है और रिटेल निवेशकों को गुमराह करने के लिए काम कर रहे हैं। आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा भी, और मैं आपको हर वक्त कह रहा हूँ दोस्तों कि ये चीज़ें रियलिटी है और ये देखकर ही आपको समझ में आ जाएगा कि स्टॉक में किस तरीके से इन्वेस्टर को बर्बाद किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने लेवल पर चलता था, लगभग तीन सौ रुपये के करीब चलने वाला शेयर आज देखिए कहाँ पर आया है। तो इन्वेस्टर को बर्बाद तो कर ही दिया और साथ साथ अभी जो निकलना चाहेंगे उनके लिए तो अच्छी बात है, यहाँ पर निकल भी सकते हैं और आपके दिल से डिसीजन ले सकते हैं आप, आपको क्या करना है बोलकर। तो यही काम था मेरा कि मैं आपको बता दूं कि इसमें फ़िलहाल क्या चल रहा है। कंपनी में देखिए लेटेस्ट जो न्यूज़ की बात करें या अपडेट की बात करें तो ऐसा कुछ भी सुनाई नहीं देता दोस्तों कि यहाँ पर Vishal Fabrics में कुछ अच्छा हो गया बोलकर या कंपनी ने कुछ बढ़िया अनाउंसमेंट कर दी बोलकर। एक ही कंपनी ने बोनस दिया था और मैं आपको कहूँगा बोनस देने के बाद भी दोस्तों स्टॉक में तेज़ी आती है। ऐसा नहीं होता है कि स्टॉक में लोअर सर्किट लग जाए बोलकर, मैंने तो अभी तक नहीं देखा। यहाँ पर Vishal Fabrics ऐसा एक ही स्टॉक है दोस्तों जिसमें यहाँ पर बोनस अनाउंस होने के बाद उसमें गिरावट आ गई। ऐसा ज़बरदस्त और बेहतरीन तरीके से इन्वेस्टर को फंसाने वाला स्टॉक साबित हो चुका है Vishal Fabrics. और बहुत से इन्वेस्टर को यहाँ पर बहुत ही पैसे यहाँ पर कहूँगा उनको लॉस में दे दिए और लॉस करते रह रहा है कंटिन्यू। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कंपनी तरफ से जो भी आप हाईलाइट भी देखेंगे इसके अंदर तो आपको यहाँ पर नज़र भी आता होगा कि कंपनी में वॉल्यूम भी बहुत ही कम है। और साथ साथ हम यहाँ पर इसके आपको कहूँगा जैसे कि अनाउंसमेंट की बात करें कंपनी तरफ से कुछ भी उतना कुछ ज़्यादा अनाउंसमेंट नहीं हो रहा है और एक्टिव भी कंपनी नहीं है। और रेवेन्यू के मामले में देखेंगे तो कभी कम कभी ज़्यादा। यहाँ पर आप देखिए 2000 आपको कहूँगा क्वार्टरली बेसिस पर देखने से अच्छा हम यहाँ पर एनुअली बेसिस पर बात करते हैं तो कंपनी का रेवेन्यू अच्छा बढ़ते नजर आया, बट यहाँ पर हम जैसे कि नेट प्रॉफिट की बात करें तो आपको यहाँ पर कभी कम कभी ज़्यादा नजर आता होगा। देख सकते हैं ये जो आपको यहाँ पर कॉलम दिख रहे हैं, इस वजह से आपको कहूँगा आप टेक्सटाइल बिजनेस से दूर ही रहना दोस्तों, उसमें इंप्रूवमेंट के चांसेस बहुत ही कम है। तो थैंक यू सो मच. आपको यहाँ पर समझ में आ चुका होगा कि Vishal Fabrics में आपको क्या करना है और किस तरीके से अभी यहाँ पर डिसीजन लेना है बोलकर। Thank you.